हेलो दोस्तों, Kalki मूवी को लेकर मुझे जो डाउट है वो इस वीडियो में मैं क्लियर कर रहा हूँ, तो आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा और हमारे सवाल का कमेंट में आंसर जरूर करिएगा। तो आज मैं Kalki मूवी और पुष्पा मूवी इन दोनों को कंपेयर करूंगा और कौन होगा लंबे रेस का घोड़ा, Kaun Marega baji, ये हम वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों ये दोनों ही काफी बड़ी मूवी है। पुष्पा मूवी का अलग ही फैन बेस है और Kalki का अलग ही फैन बेस है, यानी प्रभास का। तो बात करें पुष्पा के बारे में तो पुष्पा एक सिक्वल मूवी है जो Pushpa 2 नाम से आ रही है और Kalki जो है एक नया यूनिक कॉन्सेप्ट है जो, जो कोई सिक्वल नहीं है। तो यहाँ पर मुझे एक माइनस पॉइंट नजर आ रहा है कि जिस तरह से पुष्पा हाइप बना रही है और बना के रखी हुई है, कहने का मतलब ये है कि पुष्पा के लिए जो ऑडियंस है वो फिक्स है, वो भाई पुष्पा देखने तो जाएंगे ही जाएंगे। और जाने का मतलब तो आप समझ ही रहे हैं, 1000 करोड़ 1200 करोड़ है ना, हो सकता है आराम से। लेकिन Kalki एक न्यू कॉन्सेप्ट है, न्यू मूवी है और प्रभास की पिछली जितने भी मूवी जो आ रही है बाहुबली के बाद, उसमें अगर परफॉर्मेंस देखा जाए और इस मूवी का जो एवरेज कलेक्शन देखा जाए तो थोड़ा मोरल डाउन हो जाता है यार, कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है इसको लेकर, क्योंकि ऑडियंस जब किसी चीज को, किसी नए चीज को धीरे धीरे एक्सेप्ट करती है तो धीरे धीरे ही रह जाता है। लेकिन पुष्पा जब आई थी तो उसको ऑडियंस ने धीरे धीरे एक्सेप्ट किया और पॉपुलर हुई और Pushpa 2 आ गया तो इसको डायरेक्ट ऑडियंस मिलने वाली है। Kalki के लिए कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर एक Kalki माइनस पॉइंट लेती हुई नजर आ रही है। एक्टर की बात करें तो अल्लू अर्जुन यार एक अलग ही फैन बेस बना के रखे हुए हैं। अगर पुष्पा को हटा दिया जाए तो अल्लू अर्जुन की बहुत पहले से ही फैन फॉलोइंग इंडिया में बहुत तगड़ी है, प्रभास के कंपेयर में अगर देखा जाए तो। प्रभास की भी फैन की कमी नहीं है, लेकिन जो पिछली कुछ मूवी आई है बाहुबली के बाद उसके हिसाब से प्रभास की फैन और जो ऑडियंस है थोड़ा कटने लगी है, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन अल्लू अर्जुन की नहीं है, क्योंकि पुष्पा के बाद कोई मूवी ऐसी नहीं आई और ये सीधा Pushpa 2 आ रही है तो तगड़ा ही छलांग मारने वाले भाई अपने फैंस को लेकर। तो यहाँ पर पुष्पा एक प्लस पॉइंट और Kalki के लिए माइनस पॉइंट है। देखो यार हाइप की बात करें तो हाइप में दोनों मूवी काफी तगड़ी है। पुष्पा की भी हाइप बनी हुई है, इसका टीजर आने के बाद से तो और भी हाइप बन गया इसका। लेकिन जो Kalki है उसका भी हाइप है, लेकिन यार हाइप और पॉपुलैरिटी से मैटर नहीं करता, क्योंकि बॉलीवुड की ऐसी बहुत सारी मूवी आई और कब गई कुछ समझ ही नहीं आया। इतना हाइप बनाने के बाद, प्रमोशन के बाद, इतना पॉपुलर होने के बाद भी ये फ्लॉप हो जा रही है। तो Kalki के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन पुष्पा के बारे में हाइप हो या ना हो, लेकिन इसको ऑडियंस डायरेक्ट मिलने वाली है। अगर हम केजीएफ को कंपेयर करें, जब केजीएफ 1 आई थी तो उसने तबाही मचाई भाई, तो उसको डायरेक्ट ऑडियंस मिल गई केजीएफ 2 के लिए। तो इसी तरह Pushpa 2 भी जब आएगी तो इसको डायरेक्ट ऑडियंस मिलेगी, हाइप की कोई इसमें जरूरत है ही नहीं। तो Kalki के लिए यहाँ एक माइनस पॉइंट है और पुष्पा के लिए एक प्लस पॉइंट। एक्टिंग की बात करें तो यार अल्लू अर्जुन की मूवी में केवल अल्लू अर्जुन ही है और फहद फाजिल है। और Kalki में बात करें तो इसमें अमिताभ बच्चन है, कमल हासन है और प्रभास लीड रोल में है। हम केवल अल्लू अर्जुन और प्रभास से कंपेयर करेंगे। तो प्रभास की एक्टिंग की बात करें तो भाई ये एक नया मूवी है और इसमें नया कॉन्सेप्ट है। तो प्रभास को किस तरह से इसमें लीड रोल मिला है और क्या इनका रोल होने वाला है और किस तरह की एक्टिंग करेंगे, ये सब कुछ नया है। तो ये मूवी देखने के बाद ही समझ में आएगा। लेकिन पुष्पा की बात करें तो Pushpa 1 जो है हमने देखा है, सभी ने देखा है और उसमें जो एक्टिंग थी हमारे अल्लू अर्जुन की, भाई एक्टिंग से सभी वाकिफ हैं, तो इसमें कोई डाउट नहीं है, इसमें कोई सवाल करने का बात ही नहीं हो पा रहा है कि हम सवाल करें कि भाई एक्टिंग कैसा करोगे, क्योंकि एक्टिंग के मामले में पुष्पा भाई आगे निकल रहे हैं। एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा मैं इसमें, देखो जिस तरह से पुष्पा का जो कुछ चीज़, कुछ सीन और कुछ सॉन्ग, कुछ स्टाइल, कुछ डायलॉग वायरल हुए हैं और वो चीज़ आज तक चलती आ रही है, तो ये भी कहीं ना कहीं ऑडियंस को बांध के रखता है, ठीक है। उस तरह Kalki की बात करें तो Kalki बिल्कुल ही नया चीज़ है, एक्सेप्ट करने में थोड़ा टाइम लग सकता है ऑडियंस को। ऐसा कोई भी पीछे से चीज़ें नहीं आ रही हैं कि प्रभास के लिए हम प्लस पॉइंट बना के रखें कि हाँ भाई प्रभास है तो चलिए जाएंगे देखने। तो पुष्पा का जो ऑडियंस है ना वो अलग बेस पे है और Kalki का जो ऑडियंस है वो अलग बेस पे है। हाँ, इसमें अमिताभ बच्चन है, कमल हासन है, तो भाई इनको भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, तो इनके लिए भी ऑडियंस अलग से है, तो ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पुष्पा आगे जाती हुई नजर आ रही है मुझे तो। तो मैं तो यही कहूँगा कि बॉक्स ऑफिस पर पुष्पा दौड़ सकती है और Kalki भी दौड़ेगी, लेकिन मैटर करता है कि ऑडियंस इसको किस तरह से अपनाती है Kalki को और मूवी कैसी निकलती है Kalki, ये दो चीज़ इसको आगे बढ़ा सकती हैं, बाकी किसी के हाथ में नहीं है। तो ये तो रहा मेरा ओपिनियन। कहने का मतलब ये है कि Kalki पीछे हो सकती है और पुष्पा आगे दौड़ सकती है। तो आप क्या कहते हैं और आपका क्या ओपिनियन है वो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेकिन इसका जो कंपेयर मैंने किया है ये बस मैंने अपना खुद का ओपिनियन है भाई, लेकिन मूवी रिलीज होगी जब तब देखा जाएगा Kalki कितनी बड़ी बाजी मारती है और कितनी बड़ी तोप वाली मूवी निकलती है। तो आप कमेंट करिए, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब के लिए धन्यवाद, नमस्कार और कमेंट करना मत भूलिएगा। जय हिंद।